ओके प्रेज द लॉर्ड सभी को जय मसीह की। सो, आइए आज हम बात करते हैं एक टॉपिक के ऊपर। मैं वीडियो सुन रहा था पास्टर Daniel Raj जी की। बहुत ही अच्छे खुदा के दास हैं। तो एक भाई का उनको फ़ोन आया तो उन्होंने एक सवाल किया पास्टर Daniel Raj जी को क्या जब हम अपने पास्टर के पाँव को छूते हैं हाँ, क्या ये सही है क्या ये गलत है? तो उन्होंने बताया पास्टर Daniel Raj जी ने कि पाँव को छूना is just like idol worship. पाँव को छूना एक मूर्ति पूजा के समान है। हम मूर्ति पूजा करते हैं जब हम किसी के पाँव को छूते हैं। तो उनका ये रिप्लाई था पास्टर Daniel Raj जी का। तो मैं बताना चाहता हूँ, थोड़ा क्लैरिफाई करना चाहता हूँ इस बात को पास्टर Daniel Raj जी को। हो सकता है उनको इस सिस्टम के बारे में ना पता हो, पाँव को छूना क्या होता है, क्या सिस्टम है। सो, देखिए, पहली बात, पास्टर Daniel Raj साउथ इंडिया से हैं। उनको नॉर्थ इंडिया के कल्चर का, नॉर्थ इंडिया के सिस्टम का कुछ नहीं पता। हो सकता है थोड़ा बहुत पता हो, लेकिन हमारे कल्चर का, हमारे पंजाब का कल्चर क्या है, नॉर्थ इंडिया का कल्चर क्या है, उनको हो सकता है ना पता हो। इसलिए उन्होंने अपने दिमाग से जितनी उनको नॉलेज थी उसी के मुताबिक उन्होंने उस, उस भाई को रिप्लाई किया। सो ओके, तो अभी हम मैं बताना चाहता हूँ कि पाँव को छूना क्या है। फर्स्ट थिंग, पहली बात, पाँव को छूना ये हमारे नॉर्थ इंडिया का कल्चर है। जब हम किसी के पाँव को छूते हैं, हमारे सीनियर के, छोटे के नहीं, जो बड़ा होता है हमारे से, हमारा सीनियर होता है। जैसे कि मेरी एज 25 है, मेरे पापा की उम्र आ, होगी अबाउट 55, तो उनके पाँव को छूना कोई आइडल वर्शिप नहीं है, मूर्ति पूजा नहीं है, बट ये हमारा कल्चर है कि जब हम उनके पाँव को छूते हैं तो वो हमें आशीष देते हैं, हमें ब्लेस करते हैं कि खुदा आपको आशीष दे। तो पहली बात, ये हमारा कल्चर है नॉर्थ इंडिया का। भाई Daniel Raj को हमारे नॉर्थ इंडिया के कल्चर का नहीं पता है। सो, जब हम पाँव को छूते हैं, मैं फिर से दोहराना चाहूँगा कि हमारे बड़े हमें आशीष देते हैं। दूसरी बात, अगर हम बाइबल की बात करें, पाँव को छूने की, अपने आप को डाउन करने की, बो डाउन करने की, जब अब्राहम बैठा था और तीन दूत, वहाँ पे दूत नहीं लिखा, वहाँ पे थ्री पर्सन लिखा है है ना, मनुष्य लिखा है कि तीन मनुष्य उसके पास आए। जब अब्राहम ने उनको देखा तो वो दौड़ के उनके पास गया और उनको पृथ्वी तक झुककर उनको प्रणाम किया। What do you mean पृथ्वी तक झुककर? It means वो उसने अपने आप को उनके सामने बो डाउन किया और उनको प्रणाम किया। What do you think? अभी आप बोलोगे वो तो खुदा था, वो तो दूत थे। नहीं नहीं, वहाँ पे लिखा है मनुष्य। स्पिरिचुअली नहीं सोचना है अभी, थोड़ा सा फिजिकली सोच के देखो अपने माइंड से। तीन लोग उनके घर में आए हैं जिनको वो जानता ही नहीं है। तीन मनुष्य लिखा है वहाँ पे जिनको वो जानता नहीं है। उसने एक बड़ा अच्छा उत्तर दिया कि हो सकता है आप हमारे घर में इसलिए आए हो ताकि मैं आपकी सेवा करूँ, ताकि मैं आपके लिए खाना तैयार करवाऊं। ओके, तो हमारा टॉपिक है पाँव को छूना। तो उसने अपने आप को उनके सामने आ, आ, डाउन किया, मतलब बो डाउन किया अपने आप को, है ना। तो बो डाउन का मुझे हिंदी वर्ड नहीं मिल रहा है। ओके, ऑल वे आप समझ गए हैं। ओके, तो पहली बात, पहली उदाहरण, अब्राहम ने बो डाउन किया। दूसरी बात, दूसरा मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ। जब यीशु मसीह छोटा था और कुछ लोग, पंडित लोग, मजूसी लोग, ज्योतिषी लोग यीशु मसीह के दर्शन करने के लिए उनके घर में आए, तो जो उनके पास था अपनी भेंट, अपने गिफ्ट उसके सामने रखे, खुदावंद यीशु मसीह के सामने रखे। तो वहीं पर भी लिखा है कि उन्होंने यीशु मसीह के सामने बो डाउन किया। तो it means bow down is not a idol worship. अगर हम अपने पास्टर के पाँव को छूते हैं, अपने बड़े की रिस्पेक्ट करते हैं, so what is idol worship? देखना है हम वेयर we बो डाउन, हम कहाँ पे अपने आप को नीचे करते हैं, हम अपने आप को बो डाउन करते हैं, वेयर we बो डाउन। अगर हम किसी मूर्ति के आगे हम उसकी वर्शिप करते हैं और उनके सामने प्रणाम करते हैं, that is called idol worship.
सो, पाँव के पाँव को छूना, पास्टर के पाँव को छूना, अपने पेरेंट्स के पाँव को छूना, अपने रिलेटिव्स के पाँव को छूना is not a idol worship, but this is a way to receive the blessing from them. उनसे आशीष लेने का एक तरीका है। जब हम एक मिलने का तरीका है, जब हम किसी को मिलते हैं तो हम उनसे आशीष लेते हैं। कोई लोग हाथ मिलाता है। एक जब मैं स्टडी कर रहा था, एक भाई था मिजोरम में, वो बता रहा था किसी कल्चर के बारे में कि जब वो लोग I I forgot the country कि जब वो लोग मिलते हैं तो वो वो लोग यहाँ पे हाथ लगाते हैं, दूसरे के सामने वाले के यहाँ पे हाथ लगाते हैं और वो मिलते हैं। जैसे कि कई लोग अभी यहाँ पे हैंडशेक करते हैं, कई लोग गले मिलते हैं, कई लोग पाँव को छूते हैं बड़े लोगों के, है ना। तो this is the culture of North India to touch the feet of the elder one. This is not idol worship. So मेरे ब्रदर्स जितने भी मुझे सुन रहे हैं, मेरे बहन, मेरे भाई लोग, सभी को मैं बताना चाहूँगा कि हमें अपने बड़ों का आदर करना चाहिए। बाइबल भी हमें बताती है कि हमें अपने एल्डर्स का, अपने माता पिता का, अपने अपने पास्टर का, उनका आज्ञाकारी करना चाहिए, उनका आदर करना चाहिए। So my brothers and sister, this is a culture of North India. So specially to Pastor Daniel Raj, my bro, this is a culture of Punjab. This is not idol worship. So English की एक सेइंग है, less knowledge is a dangerous knowledge. कम ज्ञान खतरनाक ज्ञान हो सकता है। सो, मेरे भाई लोगों को, जिन लोगों को नहीं पता, मैं उनको, उनको बताना चाहता हूँ ये वीडियो के द्वारा, और स्पेशली पास्टर Daniel Raj के this is a culture of North India. So जो लोग देख रहे हैं इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि ये वीडियो सब तक पहुंच जाए और जिन लोगों को इसके बारे में नहीं पता वो जान पाए। Thank you so much, God bless you. प्रभु आपको आशीष दे।